Hello everyone, welcome to Electrical Dose. दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं कि यहाँ पर इंग्लिश की क्लास चल रही है आप सभी लोगों के लिए, और बहुत सारी क्लासेस ऑलरेडी हो चुकी हैं, ठीक है। और अभी मुझे लगता है ये इंग्लिश की मुझे लगता है सातवीं क्लास है, ठीक है। इसमें से चार क्लासेस वोकैब की हुई हैं और ये तीसरी क्लास है ग्रामर की, ठीक है। तो पूरी कोशिश की जा रही है कि जितने जल्दी हो सके चीज़ों को कवर किया जाए। अभी हम प्रीपोजिशन कर रहे हैं और प्रीपोजिशन की ही कड़ी में हम अभी अभी हमने O O F O double F कर लिया है, ठीक है। और अभी इन एंड इनटू करने वाले। इसके अलावा एक और प्रीपोजिशन की हमने क्लास ली थी आप सभी लोग, और वो क्लास थी दोस्तों सिंस और फॉर की, ठीक है। तो अगर अभी तक ये वीडियो नहीं देखी है सारी तो आप जाइए इसी चैनल के कमेंट सेक्शन में जाइएगा, English for P G C I L D V C ये सब लिखा हुआ, तो वहाँ प्लेलिस्ट मिल जाएगी, पूरी वीडियो वॉच कीजिएगा। हर वीडियो पंद्रह से बीस मिनट के अंदर अंदर ही अंदर है, तो ज़्यादा टेंशन लेने की बात नहीं है, आराम से सारी चीज़ों को आप कवर करते चलिएगा। बहुत ही बेहतरीन सेशन हम चला रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन आपको दे दूँ कि P G C I L Powergrid की डेडिकेटेड टेस्ट सीरीज हमारे ऑनलाइन एप्लीकेशन Electrical Dose पर चल रही है, उससे आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें बाईस सब्जेक्ट वाइज टेस्ट लाइव हो चुके हैं, एक प्रीवियस ईयर पेपर लाइव हो चुका है, पाँच फुल लेंथ टेस्ट लाइव हो चुके हैं और सिलेक्शन सीरीज़ में दो मैथमेटिक्स के टेस्ट भी लाइव हो चुके हैं। उसे जाइए अटेम्प्ट करिए, बहुत ही बेहतरीन कंटेंट के साथ, फुल सॉल्यूशन के साथ आपको अवेलेबल है, बढ़िया कंटेंट है, ज्वाइन कीजिए। सिर्फ सेवेंटी फाइव रुपीज़ में कंटेंट है और टैक्स वैक्स लेकर एटी फाइव रुपीज़ का पड़ेगा। और एकदम समझ लीजिए कि ये आप बेसिकली इंग्लिश की ये समझिए कि बहुत ही अच्छा कंटेंट है, आप ज्वाइन कीजिए, आपको इंग्लिश भी फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रही है, ठीक है। तो उसे ज्वाइन कीजिए, मजा आएगा आप सभी लोग को। और अभी इंग्लिश के लिए पूरा डेडिकेटेड हम चल रहे हैं, ठीक है। कमेंट सेशन में यार कमेंट करके जरूर बताते रहो कि कैसा लग रहा है। आज का जो सेशन है दोस्तों वो use of in and into इसका यूज़ करने वाले, ठीक है, इन और इनटू, ठीक है। ज़्यादा टाइम नहीं लेते हुए हम फोकस करते हैं वीडियो पे। तो अभी का जो ये है प्रीपोजिशन, देखिए बेसिकली क्या होता है दोस्तों, प्रीपोजिशन प्रीपोजिशन ऑफ टाइम होता है, ठीक है, टाइम के संदर्भ में हम बात कर लेते हैं, या प्रीपोजिशन ऑफ प्लेस होता है, ठीक है, और प्रीपोजिशन ऑफ डायरेक्शन होता है। तो अभी जो हम बात करने वाले हैं इन एंड इनटू का यूज़ प्रीपोजिशन ऑफ प्लेस के टर्म में यूज़ करते हैं, ठीक है। प्रीपोजिशन ऑफ प्लेस, इन और इनटू का use preposition of place, preposition of place के मतलब यूज़ करते हैं, ठीक है। बेसिकली एक लोगों का क्या अजम्पशन क्या होता है, लोग ये सोचते हैं कि यार देखो कोई स्थिर चीज़ है तो इन लगा दो, स्टैटिक चीज़ है, ठीक है, और इनटू इनटू हम तब लगाते हैं जब कोई चीज़ मोशन में है, ठीक है, मूवेबल है, ठीक है, तो इनटू। लेकिन ये बिल्कुल भी गलत कॉन्सेप्ट है, ये ऐसे कॉन्सेप्ट पर बिल्कुल नहीं जाना क्योंकि आप इसे मात खा जाओगे, ठीक है। अब मात कैसे खाओगे आपको मैं इस वीडियो में आपको क्लियर होगा, और आप कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करके बताओगे हाँ सर आप बिल्कुल सही बोल रहे हैं, ठीक है। देखो अगर थोड़ा सा हिंदी, जैसे कुछ लोग मैं हमेशा बोलता हूँ कि भाई जब आप इंग्लिश पढ़ो ना तो उसको इंग्लिश में हिंदी में कन्वर्ट करने की कोशिश मत करो, क्या होता है लॉस होगा आपका। तो आप कोशिश करो कि इंग्लिश के इंग्लिश में रहो, लेकिन फिर भी अगर उन दोस्तों के लिए बता देता हूँ, इन का मतलब होता है में और इनटू का मतलब होता है के अंदर, थोड़ा उनको भी संतुष्टि हो जाए, ठीक है। ये चीज़ क्लियर हो गई।
चलो अब देखो बात करते हैं कि भाई इन का यूज़ कब होता है। देखो मैं लिखता हूँ, मैं लिखता हूँ शांति से देखना, एकदम एकदम बिना दिमाग को स्थिर करके पूरा शांत होके देखना कि मैं क्या लिख रहा हूँ। नो इन में इन का यूज़ कब होता है? No change in location oblique medium, ठीक है। अब देखो इन प्रीपोजिशन का यूज़ हम तब करते हैं जब no change in location oblique medium की बात हो। नेक्स्ट हमारा है इनटू। इनटू का यूज़ कब करते हैं? मीडियम या लोकेशन चेंज जब होती है, ठीक है। जब मीडियम या लोकेशन चेंज होती है तब हम इनटू का यूज करते हैं। ये एकदम थंब रूल है, थंब कॉन्सेप्ट है, ठीक है, एकदम दिमाग में रखना। इसके एक्सेप्शन भी हैं, ठीक है, एक्सेप्शन भी है, उसके बारे में बात करेंगे। देखो बहुत सारे लोग कहते हैं सर एस हर चीज़ का रूल आप बताते हो फिर एक्सेप्शन बता देते हो, अपवाद बता देते हो। देखो भाई अब अब बहुत लोग कहते हैं एक्सेप्शन होता क्यों है? अरे इस, इसका कोई रूल नहीं है, कोई फंडा नहीं होता है, इसको आप मान के चलो, ठीक है। आपको ये मानना ही पड़ेगा कि ये चीज़ें होती हैं, ठीक है। उसमें ज़्यादा if and but नहीं करना है, क्योंकि ये बहुत मतलब ऐसा नहीं, बहुत ड्रास्टिक साइंस नहीं है इसमें, फिजिक्स नहीं है, ठीक है। आपको पढ़ना पड़ेगा, आप किसी से पूछ लोगे ये चीज़ें बिल्कुल भी मानने वाली हैं, ठीक है। देखो मुझे समझ में आ गया, आप सबको समझ में आ गया होगा कि भाई मैं खुद भी सोचता हूँ कि मैं अगर आपको पढ़ा रहा हूँ तो मैं, मुझे समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ये इंपॉर्टेंट है। अगर मुझे समझ में आ रहा होगा तो आपको भी समझ में आ रहा होगा, ठीक है। देखो इन मतलब का यूज़ तो हम करते हैं जब कोई चेंज नहीं होगा लोकेशन में, ठीक है। इन टू का यूज़ तब हम करते हैं जब मीडियम या लोकेशन में चेंज होगा। चलो एग्जाम्पल सबसे परफेक्ट चीज़ होती है किसी भी चीज़ को समझने के लिए। भाई एग्जाम्पल को एकदम ध्यान से देखो, दबा के एग्जाम्पल लिए हैं मैंने, देखो आप देख सकते हो पूरे स्लाइड में एग्जाम्पल ही मैंने पुश किए हैं, ठीक है। तो चलो आराम से एक एक एग्जाम्पल पे, पूरा भीड़ नहीं मचानी कि एकदम देख के परेशान हो गए, इतने एग्जाम्पल है, एकदम आराम से करेंगे, ठीक है। पहला क्वेश्चन है, the student are sitting in oblique into the room. देखो सारे जो स्टूडेंट्स हैं भाई रूम के अंदर ही बैठे हैं, ठीक है, ये बाहर से नहीं आ रहे हैं कहीं पे, रूम के अंदर ही बैठे। तो मैंने क्या बोला भाई, ध्यान देना फिर से कॉन्सेप्ट को, in no change in location, इनका यूज तब करते हैं जो नो चेंज इन लोकेशन। तो कोई इनकी लोकेशन में कोई प्लेस में चेंज हो रहा है, ये रूम में है तो रूम में ही है, तो यहाँ पर इन जो है इसका करेक्ट आंसर हो गया। नेक्स्ट है the student walk in oblique into the room. तो जो स्टूडेंट्स है वॉक करके आ रहा है इनटू the room, मतलब कहीं बाहर से वॉक करके इनटू the room आ रहा है, मतलब रूम में आ रहा है, तो यहाँ पर इन का यूज नहीं होगा। यहाँ पे क्या होता है, प्लेस में चेंज हो रहा है, मीडियम में चेंज हो रहा है, लोकेशन में चेंज हो रहा है, तो यहाँ पर इनटू का यूज हो गया। नेक्स्ट है the student, the students are walking in, in oblique into the room, ठीक है। देखो दोस्तों यहाँ पे अब क्या है ना, the students are walking into the room या इन रूम, ये दोनों चीजें हैं। क्या हो सकता है स्टूडेंट बाहर से चलते हुए अंदर आ रहे हो या फिर स्टूडेंट रूम में ही चल रहे हो या, अ, क्लासरूम में ही चल रहे हो, तो यहाँ पर इन भी सही है और ये दूसरा वाला जो है सेम वही है, यहाँ इनटू भी सही है, ठीक है। ग्रामेटिकली दोनों बिल्कुल सही हैं, ठीक है, इसमें कोई लोड की बात नहीं है। चलो ठीक है, नेक्स्ट है हमारा The frog was laying in oblique into the well. देखो लेइंग मतलब क्या होता है, पड़ा होना, ठीक है। तो भाई वेल में, वेल मतलब कुआँ, ठीक है। क्या frog was laying in, in oblique into the, तो कुएँ में पड़ा हुआ है, कोई लोकेशन में चेंज हुआ नहीं हुआ, तो यहाँ पर इन का यूज हुआ। नेक्स्ट है हमारा the frog jumped in oblique into the well. तो भाई फ्रॉग ने जंप किया, कहाँ जंप किया, कुएँ में जंप किया, तो यानी यहाँ पे लोकेशन में चेंज हुआ, बिल्कुल चेंज हुआ, तो यहाँ पर हम इनटू लगा देंगे, ठीक है। नेक्स्ट हमारा example, he was swimming in oblique into the river. देखो भाई स्विमिंग, ही वॉज स्विमिंग, तो यहाँ पर लोग कहेंगे सर ये मूव, मूव हो रहा है तो इनटू लगा दो, नहीं भाई स्विम हो रहा है, स्विमिंग कर रहा है वो अंदर, अभी स्विमिंग ऑलरेडी कर ही रहा था, तो he was swimming, continuous swimming को कर रहा है, तो इन लगेगा, कोई भी लोकेशन में चेंज नहीं है। अब देखो इसमें एक एग्जाम्पल देके ताकि आपको क्लियर भी हो जाए। देखो अब यहाँ ही डाइड, ही डाई मारना, ठीक है, डाइव मारना, ही dived in oblique into the river, तो यहाँ पर डाइव मारा है, ठीक है, रिवर में, कहाँ मारा, रिवर में, तो उसके लोकेशन में चेंज हुआ भाई, भाई वो स्टैटिक जगह पे किसी जमीन से ही तो डाइव मारेगा रिवर में, तो इनटू लगेगा। तो इसी तरह ही plugged in oblique into the river, तो प्लग मतलब कूदना होता है, ठीक है, ये वाला लिख लीजिएगा कूदना, ठीक है। तो वो कूदेगा कहाँ भाई, रिवर में ही तो कूदेगा, इसमें मतलब प्लेस में फिर चेंज हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट है the water is in oblique into the bottle, तो भाई वाटर जो है बॉटल में ही है, ठीक है, वाटर हमारा जो है वो बॉटल में ही, उसमें प्लेस में कोई चेंज नहीं हो रहा, वो बॉटल के अंदर ही है, तो यहाँ पर इन का यूज होगा। नेक्स्ट है pour the, pour the water in oblique into the bottle, तो भाई जो हमारा वाटर है अब इस कंडीशन में हमारा जो वाटर है किसी, किसी और जगह रखा हो, अन्यत्र जगह रखा हुआ है, हम उसे बॉटल में रखेंगे, डालेंगे, तो हमारा लोकेशन में चेंज कर रहे हैं, तो यहाँ पर इनटू का यूज करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है he put the pen in oblique into the pocket, ठीक है, तो he the he put the pen into the pocket, समझ रहे हो कि मतलब वो पेन को पॉकेट में रखा, मतलब पेन कहीं और थी उसे अपने पॉकेट में डाल दिया, मतलब प्लेस में लोकेशन में चेंज हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है the pen was in oblique into the pocket, pen जो है पहले से ही पॉकेट में था, तो भाई ये इन मतलब वही जगह, चेंज नहीं हुई जगह, ठीक है, तो पेन यहाँ the pen was in the pocket. Next है he was in oblique into the trouble, ठीक है, देखो इन ही वॉज वो ट्रबल में था, तो इन, इन मतलब कोई चेंज नहीं हुआ, पहले से ही ट्रबल में था, तो इन, ठीक है। अब यही सेम वही इसी कॉन्सेप्ट को थोड़ा सा बढ़िया करते हैं, do not put him in oblique into the trouble, तो यहाँ पर do not put him मतलब बोला कि भाई उसे प्रॉब्लम में मत डालो, ट्रबल में मत डालो, तो अभी वो ट्रबल में नहीं है, ट्रबल में जाएगा, तो इनटू, ठीक है। अब देखो ये एक थोड़ा सा, अ, अलग टाइप का चीज़ है, जैसे देखना the translate the passage in oblique into the English, तो भाई किसी पैसेज को हमें ट्रांसलेट करना है किसी और लैंग्वेज, सपोज हिंदी से इंग्लिश में करना है, अ, उर्दू से इंग्लिश में, मतलब किसी भी लैंग्वेज में आपको इंग्लिश में ट्रांसलेट करना है, तो यहाँ पर चेंज हो रहा है ना भाई, तो यहाँ पर इनटू होगा। देखो अब यहाँ पर एक जो अलग है, थोड़ा सा इसे इंपॉर्टेंट भी कर लिख लीजिएगा।
कि translate the passage from Hindi in oblique into oblique to English. तो यहाँ पर देखिए इन और इन टू दोनों का यूज़ नहीं होगा, यहाँ सिर्फ फ्रॉम आने की वजह से यहाँ पर टू इंग्लिश, ठीक है। Translate the passage from Hindi to English, ठीक है। तो आप मुझे लगता है कि ये चीज़ आप क्लियर कर लिए होगे, थोड़ा बोल के भी देख लिया करिए, आप खुद ही आपको फील फील हो जाएगा कि ये सेंस मतलब ये जो साउंड है वो अच्छा नहीं आ रहा है, ठीक है। चलो नेक्स्ट है, देखो एक थोड़ा सा आप एक्सेप्शन की बात कर लेते हैं कि भाई एक्सेप्शन क्या क्या हो सकते हैं, ठीक है। देखो मैं लिखता हूं, आप सभी लोग समझेंगे। दोस्तों एक यहाँ पे एक वर्ड होता है इंटर। इंटर मतलब अंदर जाना, ही इंटर्ड द रूम, आप सभी लोग पढ़े होंगे, ठीक है। ये इंटर थोड़ा सा जब प्लेस के, जब इस इंटर का जो यूज़ है जब प्लेस के सेंस में यूज किया था, लिख लीजिए, जब इंटर का यूज जो है प्लेस के सेंस में किया जाता है तो क्या होता है, तब किसका यूज करेंगे, इन ऑब्लिक इनटू किसका यूज करेंगे, तो भाई किसी का यूज नहीं करेंगे। इसमें क्या होता है, जब इंटर का यूज प्लेस के सेंस में करते हैं तो नो प्रीपोजिशन, ठीक है, कोई भी प्रीपोजिशन यहाँ नो प्रीपोजिशन यूज्ड, कोई भी प्रीपोजिशन का यूज नहीं करते। इंटर एक, फिर से सुनिए, इंटर एक वर्ड है, इंटर वर्ड का यूज जब प्लेस के सेंस में करते हैं तो इन या इनटू किसी भी प्रीपोजिशन का यूज नहीं करते, नो प्रीपोजिशन का यूज करते हैं। चल लेट्स टेक एन एग्जांपल्स, ठीक है। देखिए he entered in oblique into the bank, तो यहाँ पर प्लेस के सेंस में यूज हुआ कि नहीं भाई, बैंक है तो प्लेस ही है, तो यहाँ पर कोई भी preposition, he entered the bank, he entered in oblique into the classroom, तो क्लासरूम भी एक प्लेस है, तो इंटर का यूज हुआ प्लेस के सेंस में, तो कोई भी नहीं है, ही एंटर्ड द क्लासरूम, ठीक है। देखिए अब यहाँ पे फिर से थोड़ा सा एक आ गया एक्सेप्शन। देखिए अब क्या है कि enter into an alliance, enter into a discussion, enter into an agreement, क्या ये तीनों वर्ड सही है? जी हाँ, तीनों ये सेंटेंस सही है। Enter into an alliance, enter into an discussion, enter into an agreement, ठीक है। यहाँ क्या है, क्योंकि क्यों सही है, क्योंकि भाई देखो मैं लिख देता हूँ, फिर समझना, एकदम प्यार से पढ़ते रहना, क्योंकि यहाँ जो है इंटर जो है प्लेस के सेंस में नहीं आया है, प्लेस के सेंस में नहीं है, ठीक है। देखो भाई पूरी कोशिश करता हूँ कि हिंदी मीडियम वाले भी लगे रहें, ठीक है, क्योंकि मैं हिंदी मीडियम का मेरा बेसिक फंडामेंटल यही है कि हिंदी मीडियम वालों को साथ में लेके चलना। देखो enter into an alliance, alliance मतलब क्या होता है दोस्तों, गठबंधन, ठीक है। इंटर इनटू डिस्कशन, तो ये प्लेस के सेंस में नहीं है, अलायंस कोई प्लेस थोड़ी है, डिस्कशन कोई प्लेस थोड़ी है, एग्रीमेंट समझौता कोई प्लेस थोड़ी है। तो जब भी इंटर का यूज प्लेस के सेंस में नहीं होता है तो हम यहाँ पर इनटू का यूज़ कर रहे थे, यहाँ कोई दिक्कत की बात नहीं है, तीनों जो हमारे जो सेंटेंस है वो बिल्कुल भी करेक्ट है। मुझे लगता है होपफुली आप सभी लोग को ये चीज़ समझ आ गई होगी। एक चीज़ थोड़ा सा जो पिछले चीज़ों में आपको ध्यान देने की जरूरत है, क्या आपने इन दोनों सेंटेंस में कुछ नोटिस किया?
नहीं किया तो फिर से देखिए मैं नोटिस करवा देता हूँ आपको। इसमें क्या है, ये जो इंटर है दोस्तों, ये दोनों वर्ब के रूप में, इंटर हमारा वर्ब के रूप में यूज हुआ है। तो इससे ये कॉन्सेप्ट निकल के आया कि इंटर जब वर्ब के रूप में यूज होता है तो इंटू का यूज नहीं हो रहा है, ठीक है, समझ गए? इस लाइन को गेट हुआ, ये लाइन समझ में आई कि इंटर का यूज जब वर्ब के रूप में होता है तो इंटू का यूज नहीं हुआ, इंटर का यूज जब वर्ब के रूप में हुआ तो इंटू का यूज नहीं हुआ। चलो ये लाइन मुझे लगता है समझ में आ गई होगी। देखो अब मैं इसमें से कॉन्सेप्ट निकाल रहा हूँ, क्या अभी मैंने जस्ट आपको बताया कि इंटर का यूज जब वर्ब के रूप में होता है तो इनटू यानी प्रीपोजिशन का यूज नहीं होता है। ठीक है, ये लाइन बिल्कुल समझ गई, समझ लो समीकरण नंबर वन, इस तरह पढ़ते थे ना पहले हम लोग मैथमेटिक्स में, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट, जब यही एंटर मतलब एंट्री मान लो, इसका यूज हम नाउन के रूप में करते हैं, ठीक है, तो हमारा इनटू होता है, ठीक है। एंट्री का मतलब समझ गए, मुझे लगता समझ गए। अभी समीकरण नंबर दो डाल दो भाई। देखो इंटर का यूज जब वर्ब के रूप में किया तो कोई प्रीपोजिशन नहीं यूज हुआ, लेकिन इंटर का यूज जब हम नाउन के रूप में करते हैं मतलब एंट्री, ठीक है, इंटर का जो नाउन शब्द होता है वो एंट्री होता है, एंट्री तो नाउन के रूप में करें तो इंटू का यूज होगा, ठीक है। Let's take an example. चलो भाई वीडियो को अंतिम स्वरूप दे रहा हूं मैं, तो एकदम बढ़िया से देखना, कोई चीज कॉन्सेप्ट छूट ना जाए। His entry, क्या हुआ, his entry, तो ये एक नाउन हो गया। अब यहाँ पे क्या यूज होगा, the classroom was banned. His entry dash the classroom was banned. He his entry into the classroom, into the classroom was banned, ठीक है। अब मुझे लगता है समझ में आ गया होगा, इस चीज़ को क्लियर हो गया होगा बिल्कुल, ठीक है। देखो एक एक्सेप्शन और आपको लेता हूँ, एक अपवाद और। देखिए इसमें एक वर्ड है थ्रो ऑब्लिक थ्री, ठीक है, इसका मतलब बेसिकली आप मतलब पास्ट फॉर्म की बात मैं कर रहा हूँ, ठीक है। इसमें दोस्तों क्या होता है, इसमें आप याद कर लो कि इनटू नहीं यूज़ करेंगे, ठीक है, इसमें सिर्फ इन यूज़ करेंगे। इस मतलब आप कह सकते हो वर्ब के साथ हम इनटू प्रीपोजिशन का यूज़ नहीं करेंगे, ठीक है, इसमें सिर्फ इन का यूज़ करेंगे। देखो एक एग्जांपल लेता हूँ, आपको समझ जाओगे। He threw the paper in oblique into the dustbin. अब थोड़ा सा आपके दिमाग में आ गया होगा कि भाई यहाँ पे तो पेपर की लोकेशन चेंज हो रही है, भाई कहीं पेपर था आपके टेबल पे था, हम उसे डस्टबिन में डाल रहे हैं, तो लोकेशन चेंज हुई तो इनटू लगाना चाहिए, नहीं बिल्कुल ये गलत है, ठीक है। ये एक फिक्स्ड में आप मान के चलिए आपको इन लगाना, ये एक्सेप्शन है, ठीक है, ये अपवाद इसे आप याद में रखिए। तो ये वर्ड जो है आप याद रखिएगा। और एग्जाम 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 में मैं बेसिकली ना, चाहे आप ये सोच रहे हो कि मैं सीजीएल की तैयारी नहीं कर रहा हूँ, मैं सीएचएसएल की तैयारी नहीं कर रहा हूँ, मैं तो सिंपल जेई की तैयारी कर रहा हूँ, लेकिन वो प्रीपोजिशन के क्वेश्चन बनाएगा तो बनाएगा, ठीक है। बहुत सारे लोग देखो मुझे लगता है कि बोर भी फील कर रहे हो, इतने सारे कॉन्सेप्ट बता रहे हो। भाई देखो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि जो मैं ये वीडियोस ले रहा हूँ उसी में से क्वेश्चन आएगा, मैं बिल्कुल ऐसा नहीं कह रहा हूँ, ठीक है। मैं कोई मतलब भगवान नहीं हूँ कि एकदम सेम क्वेश्चन, लेकिन हाँ जो सिलेबस है इंग्लिश का, ग्रामर का, वोकैब का, वो मैं पूरा पढ़ा रहा हूँ पूरी तन्मयता के साथ, पूरी आत्मीयता के साथ। और मैं ये पढ़ा सोच के पढ़ा रहा हूँ कि आप मेरे भाई बंधु हो, ठीक है, आप मेरे दोस्त हो, आप सभी लोग को एग्जाम क्लियर कराना मेरी जिम्मेदारी है। जो पोर्शन आपका वीक है उस पर मैं पूरी तरह से काम कर रहा हूँ, डेडिकेटेड होकर काम कर रहा हूँ। तो आपका भी मतलब इस चीज़ को रखिए, श्रद्धा रखिए अपने मन में, ठीक है। मैंने एक चीज़ तो हमेशा से स्टार्टिंग से नोटिस की है, जब आप किसी चीज़ के लिए श्रद्धा से किसी चीज़ को पढ़ते हो ना तो वो चीज़ें ज़्यादा समझ में आती है। आप कभी भी किसी भी टीचर के ऊपर डाउट मत करो, मुझे ही नहीं, मतलब मैं अपने लिए नहीं कह रहा हूँ, कभी भी कोई मैं देखता हूँ कोई भी टीचर से पढ़ रहा है, पढ़ उसी से रहा, सिलेक्शन उसी से ले रहा है, लेकिन बाद में सिलेक्शन लेने के बाद उसी को गाली दे रहा है, अरे वो टीचर तो ऐसे ही पढ़ा दिया। भाई तन्मयता रखो, इच्छा शक्ति रखो, अच्छे से पढ़ो, ठीक है, बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट है। इतने सारे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट बता रहे हो। देखो वीडियो, वीडियो में आपको जो भी पंद्रह बीस मिनट में मैंने आपको बताया, मुझे लगता है जो मतलब ईमानदारी से पढ़ा होगा उसे मज़ा आया होगा। मेरी वीडियोस पंद्रह बीस मिनट की इसलिए होती है कि मैं ज़्यादा मतलब ऐसा नहीं करता हूँ कि बहुत लंबा खींचता हूँ ताकि आप बोर हो। पंद्रह से बीस मिनट की वीडियो, यही वीडियोज़ अगर आप यूट्यूब पर देखोगे ना तो चालीस मिनट पैंतालीस मिनट मिनिमम होगी, ठीक है, चालीस से पैंतालीस मिनट मिनिमम होती है। सारी चीज़ें मैं भी करता हूँ, लेकिन मैं बहुत मिनिमम करके रखता हूँ, ठीक है। चलो वीडियो को एंड करता हूँ। Powergrid की टेस्ट सीरीज ज्वाइन करनी है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको सब चीज़ें मिल जाएंगी, वहाँ से जाओ Powergrid की टेस्ट सीरीज ज्वाइन करो, अटेम्प्ट करो, एक बार दिखाओ मुझे कि भाई कितने नंबर ला रहे हो, कितने रैंक ला रहे हो, ठीक है। मुझे शेयर करो इंस्टाग्राम पर स्क्रीनशॉट कि आप कितने टेस्ट में कितने नंबर ले आ रहे हो। मैं भी आपका डेडिकेशन देखता हूँ कि क्या आप Powergrid की छः सौ वैकेंसी के लिए कितना तैयार हो, क्या सिर्फ सिर्फ कमेंट सेक्शन में भौंक रहे हो कि हाँ नहीं मैं निकाल दूंगा। दिखाओ अपना दम, कहीं से भी टेस्ट सीरीज लगाओ, ठीक है। मैं इसलिए अपना प्रीफर करता हूँ क्योंकि जनरली मैंने बनाया है, मैंने सारी कॉन्सेप्ट को देखा है तो मुझे पता है कि मैंने अच्छे क्वेश्चन लगाए हुए हैं, ठीक है। बाकी आप कहीं से प्रैक्टिस करो, रैंक मुझे जरूर भेज दो, ठीक है, ओके।